ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मकर राशी वालू हो जाओते यार क्योंकि अब आपको भगवान शुरेदेव के असरवास से 29 जनवरी से 12 फरवरी यानिकि इन 15 दिनों में मिलने वाली हैं बहुत बड़ी खुशकवरी जादोस्तो आपको बता दें भगवान शुरेदेव के असरवास से 29 जनवरी से 12 फरवरी यानिकि इन 15 दिनों में बन रहे गार्ले शिद्धी योग में और सूर्य के सुब योग में इन पंदरा दिनों में आपको पांच सुब समाचार और बड़ा सरपराइज मिलेगा जै दोस्तों आपको बता दें भगवान शुर्यदेव के सिरवा से आपके लिए 29 जनवरी से 12 फरवरी यानिकिन 15 दिनों का जो समय है बहुती अच्छा समय शाबित होने वाला है बहुती भागयाशारी समय शाबित होगा जिससे की यहसा में आपके लिए अत्यांत लाब कारिशा में शाबित होगा जै दोस्तों इन 15 दिनों में आपको भगवान शुर्यदेव के सिरवास से अने को प्रिकार के बड़े बड़े लाब धनलाब और बड़े-बड़े सफलताओं की प्राप्ति होने वाली हैं जिसस भी इस वीडियो को आप मिश ना करें को कि इस वीडियो में आपके 29 जनवरी से 12 फरवरी यानिकि 15 दिनों के शंपून और बिल्कुल शटीक राशी फल्क के बारे में बताने वाले हैं दोस्तों वीडियो को अगर शुर्यदेव के सच्चे वक्त इस वीडियो को एक लाइक भी करें और कमेंट स्बोक्स में जै शुर्यदेव अवश लिखें जिससे भगवान शुर्यदेव का शिरवाद आपको शीदे प्राप्त हो सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए भगवान शुर्यदेव के शिरवाद से 29 जनवरी से 12 फरवरी यान संत्रण प्राप्त हो सकता है संतान संबंदी भी कोई समस्या हल करने में आप शक्षम रहेंगे इस्तितियां धन दायक चल रही हैं उनका सद्यूप्योग करना आपकी चमताओं पर निर्वर करता है कि आप उनका कैसे सद्यूप्योग करें दोस्तों यह समय आपका दिल की बजाए दिमाग से निर्णे लेना आपकी कई योजनाओं को कारे रूप में परिणित कर सकता है तमाम ववस्ता के बावजूद आप अपने और अपने परिवार के लिए समय निकाल लेंगे अपनी कारे चमता पर आप पूर्ण विश्वास रखें दोस्तों साथ इस समय कुछ पुरानी यादे ताजा होंगी जिस से आपके मन को काफी खुसी मिलेगी अगर कोई कोर्ड केस चल रहा है तो फैसला अब आपके पक्स में होने वाला है इसलिए पहले से ही उसपर पूरा काम करकर रखें जिस काम को करने के लिए आप पिछले कुछ समय से काफी सोच विचार कर रहे थे तो अब उसके पूरा करने का समय आ गया है समझ बूज और विवेक से कार्रे करने से हर बाजी आपके अब पक्ष पर रहेगी तता भारी संपरकों से भी आपको अब अधिक फायदा मिलेगा दोस्तो इस समय अगर आप किसी महत्पपूर्ण कार्रे पर पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो परिस्तितियां आपके अनुकूल हैं इस पर आप गंबीरता से काम लें दोस्तो यह समय आप धर और वेवसाय सम्मंदी सभी जिम्मेदारियों को बड़ी संजितगी और गंबीरत का अनुबब होगा दोस्तो साथी साथ यह समय दूसरों की बातों में आने की अपेक्षा अपने निर्णे को ही सर्वोपरी रखें अन्यता किसी प्रकार का नुकसान भी हो सकता है किसी पडोसी के साथ छोटी सी बात को लेकर मामला थाने तक भी बन सकता है इसलिए अपने क भावना उत्पन कर सकते हैं इसका नकारात्मक प्रभाब उनकी पढ़ाई पर भी पढ़ सकता है शावधान रहें साथ साथ यह समय बाहरी गतिविदियों तथा अंजान लोगों से दूरी बना कर रखें अधिकतर समय अपने घर पर ही आप व्यतित करें तो कि किसी प्रकार का वाद विवाद होनी की भी आसन का लग रही है संतान से संबंदी कोई चिंता आपको रह सकती है दोस्तों साथ यह समय कोई भी निलने इमोशनल होकर आप ना लें बच्चों के किसी कारे से आपको चिंता रह सकती है धन संबंदी भी नुकसान की भी संभवना है अगर घर में सुधार संबंदी कोई योजना आप बना रहे हैं तो वास्तु के नियमों का पालन करना आपके लिए बहुती आवश्चक है किसी नजदी की दिष्टेदार की वज़े से घर में मन मुटाव होने की भी इस समय संभवना है इसका असर घर परिवार पर भी पढ़ सकता है परन्तु घर के वरिष्ट वक्तियों की सला वे हस्त छेप से समस्याएं सुलज जाएंगी कटूवानी का आप प्रियोग भी करने से बचें जा दोस्तो यह समय अचानक से कोई नकारत्मक बात भी हो सकती है जिसकी वज़े से धन्हानी भी संभव है आर्थिक इस्तितियां डगमा गा सकती है अपने क्रोध वे उत्तेजना पर काबू बना कर रखें तता धहरें और स बार में आप समय नहीं दे पाएंगे परंतु परिवार के लोग आपकी इस्तिती को समझेंगे और सही होग भी करेंगे घर के किसी मुद्य को लेकर पती-पत्नी में कोई छोटी नोक जोग भी रह सकती है परंतु इसका नकारत्मक अशर घर के वातावरान पर नहीं पड़ दोस्तो यह समय बड़े बुजरगों के प्रती, सेवा भाव और देखवाल आपके परिवारिक जीवन में सुबह गयलाएगा प्रेम प्रसंगों में भी प्रगड़ता आएगी दोस्तो बात अगर आपके वैवसाइक केरियर की करें तो वैवसाइक छित्र में सारे निर्ण आप स्वैम हीलें, किसी का हस्त छेप आप ना होने दें, नौकरी पेसा वैक्तियों को अपना टारगेट पूरा होने से उच अधिकारियों का प्रत साहन प्राप्त होगा, जिस सेन को काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो साती सात यह समय शेयर तता सक्टा जैसे कारों से तालुक रखने वाले व्यक्ति और सावधानी से कारे करें, इस समय रुपे पैसे के मामलों में किसी पर भी भरूसा या विश्वास करना ठीक नहीं है, ध्यान रखें, कोई व्यवसाइक सूचना इस समय लीक हो सकत सावधान रहें, दोस्तो साती सात वर्तमान समय में चल रहें, व्यवसाइक कारों के साथ साथ कुछ नए काम पर भी अपना ध्यान केंद्रित रखें, तो कि इस समय परस्तितियां आपके पक्ष में हैं, इसका आप अवश्य ही लाब उठाएं, दोस्तो व्यवसाइक कारे चमता में बड़ोत्री होगी, उस तैनी व्यवसाइ में अधिक लाब दाएक परिस्तितियां बन रहे हैं, समय का आप भरपूर फायदा उठाएं, अचानक से ही कोई बड़ा काम बन सकता है, जिस से आपको काफी खुसी होगी, दोस्तो साती सात आपको पहले भी आगह किया गया है कि व्यवसाइक गति विदियो में वर्तमान इस्तिती पर अपना ध्यान केंद्रित रखें, जल्द ही लाब के मार्ग प्रस्तित होंगे, अचानक ही कोई बड़ा कारने बनने से मन को काफी प्रसनता रहेगी, दोस्तो साती सात नोकरी पेसा वालों के लिए यह समय ब बहुती प्रसन रहेगा, दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें, तो यह समय किसी पुरानी बीमारी से संबंदित रिपोर्ट ठीक आएगी, स्वास्थ आपका उत्तम रहेगा, किसी भी प्रकार की चिंता आप ना करें, परंतु वर्तमान, नकार अत्मक, वाता वरन स अपना बचाव करना आपके लिए अति आवश्चक है, दोस्तो साथी साथ किसी प्रकार की चोट आदी लगनी की भी संभावना है, वहन आप बहुती सावधानी पूरबग चलाएं, तथा नसे आदी के सेवन से भी परेज करें, दोस्तो साथी साथ टांगों वे घुटनों में दर्द जैसी समस्या रह सकती है, वायू, बादी वाली चीजों का सेवन आप ना करें, तो आपके लिए अच्छा रहेगा